Welcome to Inspire Physics classes friends. आज हम लेकर के आ गए हैं करंट electricity का पार्ट नंबर थ्री। दोस्तों इससे पहले वाले दो पार्ट हैं, उसके अंदर हमने इसके जो 53 क्वेश्चन है दोस्तों उनको कंप्लीट कर चुके हैं और आज की इस वीडियो में अपन 54 से अगले क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। दोस्तों इस यानी जो हमारे करंट electricity के दोस्तों जो टोटल क्वेश्चन है वो है छिहत्तर। तो दोस्तों इन सभी क्वेश्चनों को आज अपना हमारा लास्ट पार्ट होगा, इसके अंदर कंप्लीट कर लेंगे। दोस्तों यदि आप इन क्वेश्चनों की पीडीएफ फाइल प्राप्त करना चाहते हैं तो दोस्तों हमारा कोई भी वीडियो है जो करंट electricity का हो दोस्तों इसके डिस्क्रिप्शन से आप इसकी पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों आपको Telegram पर भी इसकी पीडीएफ फाइल मिल जाएगी, तो वहाँ पर से भी आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। हमारा Telegram ग्रुप है inspire physics classes. तो दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लें, बेल आइकन को दबा लें, जिससे कि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। और शुरुआत करते हैं दोस्तों आज की इस वीडियो की। देखते हैं इसका पहला क्वेश्चन। दोस्तों चौवाना क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि दोस्तों चौवनवें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ, एक परिपथ में विभवांतर मापने के लिए विभवमापी को वोल्ट मीटर की अपेक्षा वरीयता देते हैं क्योंकि, यानी दोस्तों इस क्वेश्चन में आपको बताना है कि किसी दोस्तों हमारा रेजिस्टेंस है उसके सिरों पर यदि दोस्तों आपको पोटेंशियल डिफरेंट निकालना हो यानी उसका मान मेजरमेंट करना हो तो दोस्तों हमारा जो पोटेंशियल मीटर होता है उसको ज़्यादा प्रेफर किया जाता है वोल्ट मीटर की तुलना में। तो दोस्तों वो क्यों किया जाता है वो आपको यहाँ पर बताना है। तो दोस्तों इसका जो सही राइट आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी वाला, क्योंकि दोस्तों जो विभवमापी होता है इसका यूज करते समय दोस्तों यह परिपथ से धारा को नहीं लेता है, इसी कारण विभवमापी का यूज किया जाता है। देखिए दोस्तों यदि अपन इसका मान यानी वोल्ट मीटर से निकालते हैं इस सिरों के मध्य पोटेंशियल डिफरेंट, तो क्या होता है कि दोस्तों ये जो वोल्ट मीटर होता है इससे भी यानी अल्पमान के द्वारा इसके थ्रू यानी प्रवाहित हो जाती है। तो जिससे कि क्या होता है कि दोस्तों यानी पूरी धारा प्रतिरोध से प्रवाहित न होने के कारण इसके मान में दोस्तों हमारी त्रुटि प्राप्त हो जाती है, यानी इसका शुद्ध मान इससे माप नहीं ज्ञात किया जा सकता। बल्कि दोस्तों विभवमापी क्या होता है कि यह शून्य विक्षेप के सिद्धांत पर कार्य करता है, जिससे कि क्या होगा यदि इन दोनों बिंदुओं के मध्य जो विभवांतर होगा यदि उसको विभवमापी से ज्ञात करेंगे तो दोस्तों वह शुद्ध प्राप्त होगा, क्योंकि यह परिपथ से धारा को नहीं लेगा, क्योंकि यह एक शून्य विक्षेप के सिद्धांत पर कार्य करता है। बल्कि दोस्तों जो वोल्ट मीटर होता है यह परिपथ से धारा लेता है, जिससे क्या होता है कि वो यानी कि इन सिरों के मध्य अपन विभवांतर निकालेंगे उसके मान में त्रुटि प्राप्त हो जाती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला, क्योंकि दोस्तों विभवमापी होता है वो यानी करंट नहीं लेता है सर्किट के द्वारा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, वोल्ट मीटर का नेट प्रतिरोध अधिक होना चाहिए। यानी दोस्तों हमारा जो वोल्ट मीटर होता है उसका नेट रेजिस्टेंस होता है दोस्तों वो लार्ज होता है, वो क्यों होता है? तो दोस्तों याद रखना इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला, यानी यह अतिरिक्त धारा को नहीं खींचता। यानी दोस्तों मैंने आपको बताया है कि यदि इसके रेजिस्टेंस के सिरों के मध्य पोटेंशियल डिफरेंस अपने वोल्ट मीटर से ज्ञात करते हैं तो यह क्या होता है कि इसके मान में त्रुटि प्राप्त होती है। वो क्यों होती है? क्योंकि इसके द्वारा कोई धारा का यानी प्रवाहित होती है वोल्ट मीटर के द्वारा। यदि दोस्तों इसका रेजिस्टेंस अधिक कर दिया जाए यानी बहुत अधिक कर दिया जाए तो क्या होगी दोस्तों प्रतिरोध का मान अधिक होने के कारण इससे धारा प्रवाहित नहीं होगी और जो पूरी धारा होगी लगभग दोस्तों रेजिस्टेंस के द्वारा प्रवाहित हो जाएगी। तो इसी के कारण दोस्तों इसका नेट प्रतिरोध अधिक रह जाता है, यानी कि अतिरिक्त धारा को नहीं खींचता है। यानी दोस्तों इसका रेजिस्टेंस अधिक कर देंगे वोल्ट मीटर का तो प्रतिरोध की दोस्तों ये धारा होगी, अतिरिक्त धारा को यह नहीं खींचेगा और इसके मान की जो त्रुटि होती है दोस्तों वो हमारी ख़त्म हो जाएगी। तो इसी कारण इसका नेट प्रतिरोध अधिक रखा जाता है वोल्ट मीटर का। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला, यानी यह अतिरिक्त धारा नहीं खींचता है। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रमाणिक प्रतिरोध बनाने के लिए कॉन्स्टेंटन तार का प्रयोग किया जाता है क्योंकि, यानी दोस्तों आपको बताना कि जो स्टैंडर्ड यानी रेजिस्टेंस आपको यदि बनाना है तो उसके लिए कॉन्स्टेंटन वायर का यूज किया जाता है, तो वो क्यों किया जाता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाला, यानी प्रतिरोध ताप गुणांक नगण्य होता है। देखिए दोस्तों क्या होता है कि जो कॉन्स्टेंटन तार होता है उसका प्रतिरोध ताप गुणांक नगण्य होता है, तो जिससे कि क्या होता है कि यदि इसके अंदर दोस्तों यदि ये गर्म होता है यानी इसका टेम्परेचर का मान बढ़ता है तो उस समय क्या होता है कि दोस्तों इसका जो रेजिस्टेंस के के अंदर जो चेंज होता है दोस्तों वो बहुत ही नगण्य होता है, क्योंकि इसका जो प्रतिरोध ताप गुणांक है यानी ताप के साथ इसके जो प्रतिरोध में परिवर्तन होता है दोस्तों वो नगण्य होता है। इसी कारण प्रतिरोध यानी बनाने के लिए कॉन्स्टेंटन तार का प्रयोग किया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाला। अब आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन 57 है, निम्न में से सही कथन चुने। यानी दोस्तों आपको चार कथन दिए हुए हैं, उनमें से आपको सही कथन बताना है, यानी करेक्ट कौन सा है। दोस्तों पहला दिया हुआ है कि एमीटर का प्रतिरोध अल्प होता है, यह श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। दूसरा है एमीटर का प्रतिरोध अल्प होता है, यह समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। तीसरा है वोल्ट मीटर का प्रतिरोध अल्प होता है, यह समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। और डी ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो देखिए दोस्तों याद रखना, यदि किसी रेजिस्टेंस के दोस्तों उसके अंदर से यानी प्रवाहित धारा का मान निकालना हो तो उसके लिए दोस्तों एम्पियर से यानी ज्ञात किया जाता है और उसको हमेशा दोस्तों उसके श्रेणी क्रम में जोड़ा जाएगा। और यदि दोस्तों इसके सिरों के मध्य पोटेंशियल डिफरेंट निकालना हो तो उसके लिए दोस्तों जो वोल्ट मीटर जोड़ा जाएगा वो इसके समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। तो सबसे पहले तो दोस्तों मैं क्या दिया हुआ कि इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला, क्योंकि दोस्तों जो एमीटर होगा उसको श्रेणी क्रम में जोड़ा जाएगा, यह भी सत्य है। और दोस्तों हम जानते हैं जो हमारा आदर्श एमीटर होता है उसका प्रतिरोध क्या होता है, जीरो। यानी कि दोस्तों एमीटर का जो रेजिस्टेंस होता है दोस्तों वो बहुत ही कम होता है या लगभग जीरो मान सकते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला, क्योंकि इसमें दिया हुआ है कि यह श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है और इसका प्रतिरोध भी अल्प होता है। बी ऑप्शन में दोस्तों मैं क्या गलत दिया हुआ कि दोस्तों ये मैं दिया हुआ कि समांतर के में जोड़ा जाता है, बल्कि अपन जानते हैं कि एमीटर को क्या जोड़ते हैं अपन श्रेणी क्रम में। तीसरे ऑप्शन में दोस्तों जो रॉन्ग में दिया हुआ है ये दिया हुआ है कि वोल्ट मीटर का प्रतिरोध अल्प होता है। दोस्तों वोल्ट मीटर का प्रतिरोध अल्प नहीं होता है, बल्कि इससे पहले वाले क्वेश्चन में बताया था कि जो वोल्ट मीटर होता है उसके प्रतिरोध को बहुत अधिक यानी लगभग अनंत के बराबर रखा जाता है, जिससे कि यह परिपथ से कोई अतिरिक्त धारा न ले सके। और दोस्तों ये बिल्कुल सही है कि वोल्ट मीटर को समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला, क्योंकि दोस्तों ये वाला ऑप्शन हमारा बिल्कुल यानी सौ परसेंट करेक्ट है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध होता है। दोस्तों ये क्वेश्चन आ ही गया, मैंने बताया था कि आदर्श वोल्ट मीटर होता है उसका प्रतिरोध कितना होता है, इन्फिनाइट यानी अनंत। यानी दोस्तों इसका प्रतिरोध का मान अपन जानते हैं बहुत अधिक होता है, लगभग अनंत के बराबर होता है। दोस्तों जब इसका रेजिस्टेंस अनंत रखेंगे तभी दोस्तों यानी यह अतिरिक्त धारा को ग्रहण नहीं करेगा, और अतिरिक्त धारा को यदि ग्रहण नहीं करेगा तो दोस्तों ये जो रेजिस्टेंस है उसके सिरों के मध्य यदि जो पोटेंशियल डिफरेंट होगा उसका शुद्ध मान ज्ञात कर किया जा सकेगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला, क्योंकि जो दोस्तों हमारा जो आइडल वोल्ट मीटर होता है उसका जो रेजिस्टेंस होता है वो कितना होता है, इन्फिनाइट। अब अब है नेक्स्ट क्वेश्चन 59 है, वोल्ट मीटर में आवश्यक रूप से होता है। यानी दोस्तों आपको बताना है कि वोल्ट मीटर में क्या होता है कि एक धारा मापी के श्रेणी क्रम में उच्च प्रतिरोध या धारा मापी के श्रेणी क्रम में अल्प प्रतिरोध या समांतर क्रम में उच्च प्रतिरोध या समांतर क्रम में अल्प प्रतिरोध। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला। दोस्तों याद रखना, यदि आपको यदि एक धारा मापी यानी गैल्वेनोमीटर से यदि आपको वोल्ट मीटर का निर्माण करना है तो क्या होगा कि दोस्तों जो हमारा गैल्वेनोमीटर होता है इसके श्रेणी क्रम में दोस्तों एक उच्च प्रतिरोध जोड़ा जाता है, जिससे हमारा वोल्ट मीटर का निर्माण होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला, यानी श्रेणी क्रम में उच्च प्रतिरोध वोल्ट मीटर के लिए आवश्यक होता है। और दोस्तों यदि आपको ए मीटर के लिए पूछा जाए तो ए मीटर में क्या होता है दोस्तों, हमारा जो गैल्वेनोमीटर होता है इसके समांतर क्रम में जोड़ा जाता है दोस्तों, और अल्प प्रतिरोध का मान यानी शंट जोड़ा जाता है। तो इसका राइट आंसर उस समय इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर डी वाला। लेकिन दोस्तों यहाँ पर मैं वोल्ट मीटर की पूछा गया है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, विभव मापी के तार का पदार्थ होता है। यानी दोस्तों आपको बताना है जो हमारा पोटेंशियोमीटर के अंदर जो वायर होता है वो किस मेटल का होता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाला, यानी वो तार होता है मैग्नीन का। दोस्तों याद रखना जो विभव मापी का तार होता है वो कॉन्स्टेंटन एवं मैग्नीन का होता है, क्योंकि दोस्तों इन दोनों का जो प्रतिरोध ताप गुणांक होता है दोस्तों वो नगण्य होता है। इसी कारण कॉन्स्टेंटन एवं मैग्नीन का जो उपयोग होता है विभव विभव मापी के तार के रूप में काम ही लिया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाला। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक आदर्श एम मीटर का प्रतिरोध होता है। दोस्तों आदर्श एम मीटर का जो प्रतिरोध होता है वो होता है शून्य। और दोस्तों यदि आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध आपको पता ही होगा वो कितना होता है, वो होता है अनंत। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला, यानी आदर्श एम मीटर का प्रतिरोध कितना हो जाएगा शून्य। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि एक एम मीटर को किसी परिपथ के समांतर क्रम में जोड़ दिया जाए तो यह निम्न में से किस राशि के उच्च मान के हो जाने के कारण क्षतिग्रस्त हो जाएगा? यानी दोस्तों आपको बताना है कि दोस्तों हमें आपको पता होगा कि यदि कोई रेजिस्टेंस है उसके अंदर प्रवाहित धारा का मान यदि आपको निकालना हो तो जो एमीटर होता है दोस्तों इसके श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। आपको बताया गया है कि दोस्तों यदि इस एमीटर को इसके समांतर क्रम में जोड़ दिया जाए तो एमीटर हमारा क्षतिग्रस्त हो जाता है। तो दोस्तों वो क्यों होता है? दोस्तों वो होता है धारा के उच्च मान के कारण। क्योंकि दोस्तों हम जानते हैं यदि कोई दो परिपथ श्रेणी क्रम में जुड़े होते हैं तो दोस्तों इसका जो हमारा जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस होता है यानी परिणामी प्रतिरोध होता है दोस्तों वो अधिक होता है। यदि दोस्तों इसको समांतर क्रम में जोड़ दिया जाता है तो हम जानते हैं जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस होता है उसका मान कम हो जाता है। यदि दोस्तों ये प्रतिरोध का मान कम हो जाएगा तो बैटरी से दोस्तों धारा का अधिक धारा प्रवाहित होने लगेगी और धारा का मान बढ़ जाने के कारण दोस्तों एमीटर हमारा क्षतिग्रस्त हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला। यानी यदि इसको समांतर क्रम यानी पैरेलल क्रम में जोड़ दिया जाता है एमीटर को, जिससे कि क्या होता है कि रेजिस्टेंस का मान कम हो जाता है पैरेलल क्रम के कारण, और रजिस्ट्रेशन का मान कम होने के कारण धारा का मान बढ़ जाता है और इसी के कारण क्या हो जाता है कि वह हमारा क्षतिग्रस्त हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी परिपथ में कुल धारा का पाँच प्रतिशत भाग गैल्वेनोमीटर से प्रवाहित होता है। यदि गैल्वेनोमीटर का प्रतिरोध जी हो तो शंट का मान होगा। यानी दोस्तों आपको क्या दिया हुआ है कि कोई एक हमारा गैल्वेनोमीटर है, उससे दोस्तों आपको कोई एमीटर बनाया गया। दोस्तों हम जानते हैं एमीटर बनाते समय अपन क्या करते हैं कि जो शंट होता है दोस्तों गैल्वेनोमीटर के समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। यदि आपको गैल्वेनोमीटर से एमीटर बनाता होता है तो शंट को क्या जोड़ते हैं अपन समांतर क्रम में। दोस्तों आपको क्या दिया हुआ है कि यदि परिपथ में कोई धारा दोस्तों आई बह रही है उसकी पाँच परसेंट, दोस्तों मान लेते हैं सौ आई बह रही है, उसकी पाँच परसेंट यानी कि दोस्तों पाँच आई तो हमारी गैल्वेनोमीटर से प्रवाहित होती है और बाकी के दोस्तों हमारे जो यानी कि पचानवे आई बचती है वो किससे प्राप्त हो जाती है शंट से। और दोस्तों आपको बताना है यदि गैल्वेनोमीटर का प्रतिरोध जी है तो आपको शंट का प्रतिरोध बताना है कितना होगा। तो दोस्तों हम जानते हैं कि यदि ये दोनों पैरेलल क्रम में जुड़े हुए हैं तो इन दोनों सिरों के मध्य दोस्तों हमारा जो पोटेंशियल डिफरेंट हो जाएगा वो इक्वल हो जाएगा। यानी कि दोस्तों जी का पोटेंशियल डिफरेंस कितना हो जाएगा आई आर, यहाँ पर आई का मान कितना है फाइव आई और आर का मान यानी रेजिस्टेंस का मान जी है दोस्तों, ये किसके इक्वल हो जाएगा पिचानवे आई इंटू दोस्तों मान लेते हैं इसका रेजिस्टेंस कितना है आर। यानी दोस्तों इन बिंदुओं के दो मध्य दोस्तों हमारा जो पोटेंशियल डिफरेंट हो जाएगा वो समान हो जाएगा। यानी यहाँ पर धारा एवं प्रतिरोध का गुणन इज इक्वल टू इसके धारा एवं प्रतिरोध के गुणन के बराबर हो जाएगा। तो दोस्तों इस इक्वेशन अपन आर का मान निकालेंगे, यानी दोस्तों यदि पिचानवे आई को अपन इधर लाएंगे तो आई से आई कैंसिल हो जाएगा और पाँच को यदि पिचानवे से अपन निकालेंगे तो हमारा कितना बचेगा उन्नीस। तो यहाँ से जो आर इज इक्वल टू में प्राप्त हो जाएगा वो प्राप्त हो जाएगा जी अपॉन में उन्नीस। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी डी वाला।
यानी दोस्तों यदि कुल धारा का पाँच प्रतिशत भाग गैल्वेनोमीटर से प्रवाहित होता है तो दोस्तों हमारा जो सेंट का प्रतिरोध हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, जी अपॉन गुनी से, यदि जी गैल्वेनोमीटर का प्रतिरोध है तो। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि किसी विभवमापी के तार का प्रतिरोध प्रतिरोधकता रो एवं अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल ए है तो तार के अनुदिश विभव प्रवणता होगी। यानी दोस्तों आपको बताना है कि कोई हमारा कोई विभवमापी का तार है उसकी प्रतिरोधकता आपको रो दी हुई है और उसका जो अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल वो ए दिया हुआ है, तो आपको विभव प्रवणता अक्ष बतानी कितनी होगी। दोस्तों हम जानते हैं अक्ष होती है विभव प्रवणता एकांक लंबाई पर विभवांतर यानी वी अपॉन में एल होता है। दोस्तों हम जानते हैं V is equal to होता है आई आर, तो हमारा हो जाएगा आई आर अपॉन में एल। और दोस्तों हम जानते हैं कि जो आर का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है कि रो एल अपॉन में ए होता है। दोस्तों ये हो गया आई, ये आर की जगह हमने रख दिया रो एल अपॉन में ए और अपॉन में हो जाएगा दोस्तों ये हमारा ये एल। दोस्तों यहाँ से एल से एल कैंसिल हो जाएगा और दोस्तों जो विभव प्रवणता में प्राप्त हो जाती है वो किसके बराबर हो जाता है, आई रो अपॉन में ए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाला। यानी दोस्तों आई रो अपॉन में ए के इक्वल हमारा क्या दोस्तों ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला, यानी आई रो अपॉन में ए में ऑप्शन में ए में दिया हुआ है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला। यानी तार की दोस्तों जो विभव प्रवणता हो जाएगी वो किसके बराबर हो जाएगी, आई रो अपॉन में ए। अब अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक व्हीट स्टोन सेतु की भुजा क्यू व एस को परस्पर बदल दिया जाता है तो इसके परिणाम स्वरूप होगा। यानी दोस्तों इस क्वेश्चन में क्या दिया हुआ कि यदि हमारा कोई व्हीट स्टोन सेतु है दोस्तों इसकी जो चार भुजाएँ होती हैं क्रमशः पी क्यू आर एस। यदि दोस्तों एस एवं क्यू की भुजा को यदि हम बदल देते हैं तो आपको बताना है कि यह सेतु संतुलन की अवस्था में नहीं होगा या संतुलन की अवस्था में रहेगा, या ये दो बीच में दोस्तों हमारा धारा मापी है ये शून्य विक्षेप देगा, या संतुलन के लिए धारा मापी व सेल को परस्पर बदलना चाहिए। तो, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला, यानी ये इसकी संतुलन की अवस्था नहीं रहेगी, क्योंकि हम जानते हैं दोस्तों वही संतुलन की संतुलन की अवस्था क्या होती है हमारी पी अपॉन में क्यू इज इक्वल टू होता है आर अपॉन में एस। यदि दोस्तों अपन एस की जगह क्यू कर देते हैं और क्यू की जगह एस, तो इस जगह में दोस्तों हमारी संतुलन अवस्था क्या प्राप्त हो जाती है, यानी इसका इसका अनुपात हो जाता है पी अपॉन में एस और इसका और इसका अनुपात क्या हो जाएगा आर अपॉन में क्यू। अब दोस्तों अपन देखते हैं कि हमारी ये पहले वाली इक्वेशन और दूसरी वाली इक्वेशन में दोस्तों अलग अलग प्राप्त हो जाती है, यानी दोस्तों हमारी ये जो संतुलन की अवस्था है ये हमारी चेंज हो जाती है, यानी उसके बाद में यह संतुलन की अवस्था में नहीं रहेगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला, यानी सेतु संतुलन की अवस्था में नहीं रहेगा यदि क्यू एवं एस भुजा को परस्पर बदल दिया जाता है। अब आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक विभव मापी की लंबाई चार मीटर एवं प्रतिरोध दस ओम है, यदि दो वोल्ट विद्युत वाहक बल वाले सेल से जोड़ो जुड़ा है तो तार की प्रति एकांक लंबाई में विभवांतर होगा।
यानी दोस्तों आपको बताना कि एक चार मीटर लंबाई का तार है, उसका रेजिस्टेंस आपको दस ओम दिया हुआ है, वह एक दो विद्युत वाहक बल यानी दो वोल्ट के विद्युत वाहक बल वाले सेल से जुड़ा है। तो आपकी इसकी एकांक लंबाई में विभवांतर या दोस्तों अपन कह सकते हैं कि विभव प्रवणता, यानी दोस्तों विभव प्रवणता भी क्या होती है कि इकाई लंबाई यानी इकाई लंबाई में विभवांतर यानी कि वी अपॉन में एल। दोस्तों इसका मान आपको निकालना है। दोस्तों यहाँ पर हमें वी कितना दिया हुआ है दो और एल का मान दिया हुआ है चार मीटर, तो इसका मान अपन यदि आप निकालेंगे तो आपको जीरो पॉइंट पाँच प्राप्त होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला। यानी दोस्तों जो हमारे तार की एकांक लंबाई में विभवांतर कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट पाँच वोल्ट पर मीटर हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब आपके लिए सिक्सटी सेवन क्वेश्चन है, दिए गए परिपथ में संतुलित व्हीट स्टोन सेतु के लिए सही संबंध है। यानी दोस्तों व्हीट स्टोन सेतु दोस्तों यदि संतुलन की अवस्था में होता है, संतुलित होता है, तो उस समय दोस्तों इसके जो आमने सामने की भुजाएं हैं दोस्तों अनुपातिक भुजाएँ होती हैं, उनका अनुपात यानी समान होता है। दोस्तों या तो ये यानी अपन बोल सकते हैं यानी पी अपॉन में क्यू इज इक्वल टू होता है आर अपॉन में एस, या अपन बोल सकते हैं पी अपॉन में आर इज इक्वल टू होता है वो किसके बराबर होता है क्यू अपॉन में एस। दोस्तों हमें यहाँ पर दिया हुआ है पी अपॉन में आर अपॉन में एस अपॉन में क्यू, बल्कि दोस्तों यदि क्यू अपॉन में एस हो जाता दोस्तों ये भी हमारा राइट हो जाता, लेकिन यहाँ पर हमें पी क्यू अपॉन में आर एस दिया हुआ है, ये दिया हुआ ऑप्शन नंबर ए में, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला। दोस्तों यदि यहाँ पर क्यू ऊपर कर देते एस नीचे कर देते तो हमारा ये वाली इक्वेशन सी वाले ऑप्शन पे मिल जाती, तो सी वाला भी राइट हो जाता, लेकिन यहाँ पर एस को ऊपर रखा है और हमारी जो इक्वेशन इसमें क्यू ऊपर है तो इसके कारण सी वाला गलत हो जाएगा, ओनली ए वाला राइट हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला। यानी संतुलन की जो अवस्था होती है उसके अंदर P upon Q is equal to होता है आर अपॉन में एस होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए परिपथ में धारा का मान होगा। दोस्तों ये आपको एक सर्किट दिया हुआ है, इसके अंदर करंट बताना कितनी फ्लो हो रही है। मान लेते हैं कि दोस्तों इसके अंदर करंट फ्लो हो रही है वो आई हो रही है, तो हम जानते हैं कि दोस्तों हमारा जो किरचॉफ का द्वितीय नियम होता है इसके अनुसार यदि दोस्तों अपन धारा की डायरेक्शन के अंदर चलते हैं तो दोस्तों जो प्रतिरोध पर जो यानी वोल्ट यानी पोटेंशियल डिफरेंस लिया जाता है यानी विभवांतर लिया जाता है दोस्तों वो नेगेटिव लिया जाता है। और सेल के अंदर दोस्तों जो अंतिम वाले अपन इस दिशा में चल रहे हैं तो इसका जो अंतिम वाला टर्म है यानी दोस्तों जो है वो दोस्तों वो चिन्ह लिया जाता है। तो इस, इसमें जो हमारा किरचॉफ का द्वितीय नियम है उसको लागू करेंगे तो दोस्तों यदि मान लेते हैं कि धारा आई इस डायरेक्शन में बह रही है तो अपन इस प्रकार से ही चलते हैं, तो धारा की दिशा में चलेंगे तो दोस्तों इस पर जो पोटेंशियल होगा वो नेगेटिव लिया जाएगा और कितना हो जाएगा माइनस के दस आई। और दोस्तों इसका कितना लिया जाएगा अंतिम वाला यानी कि टर्मिनल कितना है पॉजिटिव, तो यहाँ पर लिया जाएगा प्लस के पाँच।
इसका दोस्तों यानी कि ये धारा की दिशा में चलेंगे तो ये कितना हो जाएगा हमारा माइनस के बीस आई हो जाएगा। और दोस्तों आगे यहाँ पर चलेंगे तो ये हमारा क्या है, नेगेटिव है, तो ये माइनस के दो जाएगा और ये इक्वल टू जाएगा जीरो। तो दोस्तों इसको आगे अपन सोल्व करेंगे तो माइनस के दस और माइनस के बीस आपको कितना प्राप्त हो जाएगा, माइनस के तीस आई। और दोस्तों is equal to कितना हो जाएगा, यानी पाँच में से दो घटाएंगे तीन और उधर जाएगा कितना हो जाएगा माइनस के तीन। तो दोस्तों यहाँ से हमें जो I is equal to प्राप्त हो जाएगा वो प्राप्त हो जाएगा जीरो पॉइंट एक, यानी तीन को यदि तीस से डिवाइड करेंगे तो जीरो पॉइंट एक प्राप्त हो जाएगा। तो दोस्तों इस सर्किट के अंदर जो करंट होगा वो कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट एक एम्पियर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे दिए गए परिपथ का विन्यास में बिंदु ए और बी के मध्य प्रभावी प्रतिरोध होगा। यानी दोस्तों आपको ये सर्किट दिया हुआ है, इसके अंदर दोस्तों बिंदु ए एवं बी के यानी बीच में जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस है वो आपको बताना कितना होगा। दोस्तों सबसे पहले अपन ओनली इस आकृति के लिए देखते हैं कि दोस्तों हमारी पाँच एवं दस एवं दस एवं बीस का जो दोस्तों रेशियो हमें इक्वल प्राप्त होता है ना दोस्तों वन बाई टू प्राप्त होता है। तो दोस्तों ये वाला परिपथ हमारा वही टूटन सेतु की अवस्था में है, तो इसलिए वाला दोस्तों ये वाला बीच वाला रेजिस्टेंस हमारा हो जाएगा कैंसिल, यानी केवल हमारा कितना हो जाएगा दो वाला ही बचेंगे क्योंकि इसके अंदर कोई भी धारा प्रवाहित नहीं हो रही है। दोस्तों इसी प्रकार से इन दोनों प्रतिरोधों के लिए देखते हैं दोस्तों इसका अनुपात हमें कितना प्राप्त होता है, दो बटे तीन प्राप्त होता है। इसी प्रकार से इन दोनों का रेशियो भी हमें दो बटे तीन प्राप्त होता है। दोस्तों इन दोनों का रेशियो भी इक्वल है, तो दोस्तों ये वाला रेजिस्टेंस भी हमारा कैंसिल हो जाएगा। तो दोस्तों अपन देखते हैं कि इन दोनों को हटाने पर जो हमारे ये तीन प्रतिरोध हैं दोस्तों हमारे किसमें जुड़े हुए हैं, श्रेणी क्रम में, और ये तीन प्रतिरोध श्रेणी क्रम में। तो इन तीनों का तुल्य प्रतिरोध कितना हो जाएगा, पाँच और पंद्रह हो जाएगा हमारा बीस और दस तीस। और दोस्तों इसी प्रकार से इन दोनों का तुल्य प्रतिरोध कितना हो जाएगा, इन तीनों का दस बीस तीस और तीस से तीस साठ हो जाएगा। और दोस्तों ये जो हमारे अब फिर समांतर क्रम में जुड़े हुए हैं, तो समांतर क्रम के अंदर जो इन दोनों का तुल्य प्रतिरोध निकालेंगे वो कितना हो जाएगा, छत्तीस अट्ठारह, यानी दोस्तों अट्ठारह सौ अपॉन में छः तीन नौ यानी नब्बे। तो दोस्तों इसको आगे अपन सोल्व करेंगे तो नौ का नौ, नौ दूनी अट्ठारह, यानी दोस्तों बीस ओम प्राप्त हो जाता है। तो यानी दोस्तों ए एवं बी के मध्य दोस्तों हमारा जो इफेक्टिव रेजिस्टेंस हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, बीस ओम। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला। अब आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया हुआ है सत्रहवां। इसमें क्या दिया हुआ है आपको कि विभव मापी के प्रयोग में संतुलन की अवस्था में धारा प्रवाहित नहीं होती है। यानी दोस्तों जो विभव मापी का यदि अपन प्रयोग करते हैं तो हमें बताया जाता है कि दोस्तों ये हमारा शून्य विक्षेप के सिद्धांत पर कार्य करता है। यानी दोस्तों संतुलन की अवस्था में किससे धारा प्रवाहित नहीं होती ये आपको बताना है। यानी दोस्तों यदि विभव मापी संतुलन की अवस्था में है तो इसकी कौन सी यानी दोस्तों यानी युक्ति है उसके धारा प्रवाहित नहीं होगा। ऑप्शन में दिया हो मुख्य परिपथ से या धारा मापी से या विभव मापी तार से या दोनों मुख्य परिपथ एवं धारा मापी से। यदि दोस्तों हमारा जो कोई ये विभव मापी है वो संतुलन की अवस्था में है तो उस कंडीशन में दोस्तों हमारी जो धारा मापी होती है उसके अंदर से हमारी धारा यानी प्रवाहित नहीं होती है। यानी दोस्तों हमारे ये कोई तार है, इसके अंदर सेल जुड़ा हुआ है, ये दोस्तों कोई रेजिस्टेंस लगा हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पर जो गैल्वेनोमीटर होता है संतुलन की अवस्था में क्या होता है कि दोस्तों इसमें विक्षेप शून्य हो जाता है, यानी कि गैल्वेनोमीटर से हमारी धारा प्रवाहित नहीं होती। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला। अब है अब है नेक्स्ट क्वेश्चन है, विभव प्रवणता की परिभाषा है। यानी दोस्तों आपको बताना है कि जो हमारी विभव प्रवणता एक्स होती है उसकी डेफिनेशन क्या होती है। दोस्तों उसकी डेफिनेशन क्या होती है कि दोस्तों यदि हमारा कोई तार है उसकी एकांक लंबाई क्या दोस्तों जो विभवांतर होता है या विभव का गिरना होता है उसी को अपन क्या कहते हैं, विभव प्रवणता कहते हैं। यानी वी अपॉन में एल या डेल्टा वी अपॉन में एल। यानी दोस्तों तो वाहक तार की एकांक लंबाई में दोस्तों जो विभव का विद्युत विभव का गिरना होता है उसी को अपन क्या कहते हैं, विभव प्रवणता कहते हैं। या दोस्तों हमारा जो वाहक तार होता है उसकी एकांक लंबाई का दोस्तों जो विभवांतर होता है उसको अपन क्या कहते हैं, विभव प्रवणता, यानी वी अपॉन में एल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला, यानी fall of potential per unit यानी एकांक इकाई यानी यूनिट लेंथ ऑफ वायर। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन है, विभव मापी की सुग्राहिता का मान बढ़ाया जा सकता है। यानी दोस्तों हमारे जो पोटेंशियोमीटर होती है उसकी सुग्राहिता का मान किस प्रकार से बढ़ाया जा सकता है वो आपको बताना है। तो देखिए दोस्तों हमारे जो विभव मापी की जो सुग्राहिता होती है वो किसके व्युत्क्रमानुपाती होती है, विभव प्रवणता यानी एक्स के। दोस्तों यदि विभव प्रवणता का मान अधिक होगा तो हमारी विभव यानी मापी की सुग्राहिता कम होगी। यदि विभव प्रवणता का मान कम है तो सुग्राहिता का मान अधिक होगा। और दोस्तों हम जानते हैं जो विभव प्रवणता का फॉर्मूला होता है वो वी अपॉन में एल होता है, एक्स इज इक्वल टू, यानी यह लंबाई के व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो इस प्रकार से दोस्तों हमारी यदि एक्स को इसके व्युत्क्रमान पर करेंगे तो दोस्तों विभव मापी की जो सुग्राहिता होगी वो एल के समानुपाती हो जाएगी। यानी विभव मापी के तार की लंबाई को बढ़ाएँगे तो दोस्तों हमारी क्या होगी, सुग्राहिता बढ़ेगी। क्योंकि दोस्तों हम जानते हैं कि लंबाई की व्युत्क्रमानुपाती होती है विभव प्रवणता। लंबाई के मान को बढ़ाएँगे तो हमारी विभव प्रवणता का मान क्या हो जाएगा, कम है। और यदि विभव प्रवणता का मान कम हो रहा है तो दोस्तों हमारी सुग्राहिता का मान अधिक हो जाएगा, क्योंकि सुग्राहिता प्रवणता की व्युत्क्रमानुपाती होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला। यानी विभव मापी के तार की लंबाई को बढ़ाने से क्या होगा कि विभव मापी की सुग्राहिता का मान बढ़ जाता है। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी थ्री, यानी दोस्तों तिहत्तर में आपको क्या दिया हुआ है कि एक संधारित्र विद्युत वाहक बल ई तथा संधाई आंतरिक प्रतिरोध आर के एक सेल से जुड़ा जाता है तब, यानी दोस्तों आपको क्या बताया गया कि एक संधारित्र है दोस्तों उसको एक सेल से जोड़ा गया है जिसका विद्युत वाहक बल ई है एवं इंटरनल रेजिस्टेंस आर है। तो आपको बताना है कि दोस्तों इसका पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा, तब यानी इसके सिरों पर विभवांतर कितना होगा, ई के बराबर होगा दोस्तों या इससे अधिक होगा या इससे कम होगा। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला, यानी शेरों के सिरों पर जो सेल के सिरों पर विभवांतर ई है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो हमारा संधारित्र होता है दोस्तों एक हमारा खुला परिपथ होता है और खुले परिपथ के अपन जानते हैं कि दोस्तों धारा का मान शून्य होता है। धारा का मान शून्य होने के कारण E minus V is equal to I से I R से दोस्तों आई का मान जीरो रखेंगे तो हमारा E is equal to V प्राप्त होता है। यानी खुले परिपथ के अंदर दोस्तों हमारा जो सिरों के मध्य जो विभवांतर होता है वो सेल के विद्युत वाहक बल के बराबर होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला, यानी सेल के सिरों पर जो विभवांतर होगा वो ई ही होगा, यानी विद्युत वाहक बल के बराबर होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन चौहत्तर का कि चार ओम के तीन प्रतिरोध एक समबाहु त्रिभुज के रूप में जोड़े जाते हैं तो इस त्रिभुज की किन्हीं दो भुजाओं के बीच तुल्य प्रतिरोध होगा। यानी दोस्तों आपको क्या दिया हुआ है कि चार ओम के तीन प्रतिरोध हैं, उनको किसी यानी दोस्तों समबाहु त्रिभुज की भुजाओं से जोड़ा जाता है। तो किन्हीं दो सिरों के मध्य दोस्तों ये दो सिरे लेते हैं, इनके मध्य इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आपको निकालना है कितना होगा, यानी इफेक्टिव रेजिस्टेंस से। तो दोस्तों यदि चारों प्रतिरोध चार ओम के हैं तो दोस्तों ये जो हमारे दो प्रतिरोध किसमें जुड़े होते हैं हमारे श्रेणी क्रम में, तो ये दोनों जाएँगे हमारे आठ है। और दोस्तों ये जो आठ ओम का प्रतिरोध होगा ये चार ओम के प्रतिरोध के समांतर क्रम में जुड़ा होगा। तो समांतर क्रम के अंदर तुल्य प्रतिरोध होता है वो R one R two upon में R one plus R two होता है। यानी इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो आठ चौक बत्तीस हो जाएगा और इन दोनों का योग करेंगे तो हमारा बारह है। और इसको अपन सोल्व करेंगे क्या होगा हमारा, यानी कि चार का चार, चार दूना चार, यानी दोस्तों इसको यदि आप सोल्व करोगे तो आपको कितना प्राप्त होगा, इसको सोल्व करते हैं दोस्तों अपन इसको किससे डिवाइड करेंगे, पहले चार तीन बारह और चार आठ बत्तीस, यानी दोस्तों आठ अपॉन में तीन प्राप्त होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला। यानी दोस्तों यदि कोई तीन प्रतिरोध है, तीनों का यदि चार ओम रेजिस्टेंस है, उनको यदि किसी समबाहु त्रिभुज की भुजाओं से जोड़ा जाता है तो उसका जो तुल्य रेजिस्टेंस हो जाएगा वो हो जाएगा आठ बटे तीन। अब आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी फाइव पे, इसमें क्या दिया हुआ है कि निम्न परिपथ में ए और बी के बीच तुल्य प्रतिरोध होगा। यानी दोस्तों ये जो प्रतिरोध आपको दिया हुआ है, सर्किट दिया हुआ है, इसके अंदर ए एवं बी के बीच तुल्य प्रतिरोध निकालना है कितना होगा। देखिए दोस्तों ध्यान से देखते हैं इसका दोस्तों सिंपल अपन पहले डायग्राम बनाएँगे। दोस्तों ये जो पहले वाला टू आर वाला प्रतिरोध है इसको अपन पहले यहाँ पर लिखते हैं, इसका रेजिस्टेंस है टू आर. दोस्तों इसका एक टर्मिनल हमारा किससे जुड़ा हुआ है, ए से, तो दोस्तों इसको अपन जोड़ देते हैं ए से। और दोस्तों इसका दूसरा सिरा किससे जुड़ा हुआ है, ये यानी दोस्तों ये दूसरा सिरा जुड़ा हुआ है बी से दोस्तों यहाँ से यानी बी टर्मिनल से जुड़ा हुआ है तो इसका दूसरा सिरा अपन जोड़ देते हैं बी से। अब दोस्तों इसके लिए देखते हैं कि ये हमारा एक और रेजिस्टेंस है टू आर, इसका दोस्तों एक वाला जो सिरा है वो डी से होकर के यानी ए से जुड़ा हुआ है, तो इसका एक सिरा अपन ए से जोड़ देते हैं और इसका जो दूसरा वाले सिरा है दोस्तों इसको बी से जोड़ देते हैं, तो इसके दूसरे सिरे को अपन बी वाले टर्मिनल से जोड़ देते हैं। इसी प्रकार से दोस्तों ये जो आर वाला प्रतिरोध है उसका भी जो एक सिरा है दोस्तों ए से जुड़ा हुआ है, यहाँ से होकर ए से जुड़ा हुआ है और इसका दोस्तों ये दूसरा टर्मिनल है ये बी से जुड़ा हुआ है, तो इसको भी इस प्रकार से जोड़ देते हैं। यानी दोस्तों क्या देखते हैं कि तीनों प्रतिरोध किसमें जुड़े हुए हैं, पैरेलल क्रम में। तो दोस्तों यदि तीनों समांतर क्रम में जुड़े हुए हैं तो तुल्य प्रतिरोध क्या हो जाएगा, पहले तो इनका तीनों का दोस्तों मल्टीप्लाई करेंगे, तो मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें क्या प्राप्त होगा चार, यानी कि दोस्तों ये हमारा हो जाएगा वन अपॉन में two R plus one upon में two R plus one upon में आर. इसका लघुत्तम लेंगे तीनों का दोस्तों हमारा टू आर प्राप्त हो जाएगा। तो यहाँ पर हमें कितना प्राप्त होगा वन प्लस के वन प्लस के, इसको इसे अपन करेंगे टू, यानी दोस्तों कितना प्राप्त होगा दो एक तीन, यानी दोस्तों हमारा टू आर अपॉन में चार प्राप्त हो जाएगा, यानी आर बाई टू हमारा क्या हो जाएगा फाइनल रेजिस्टेंस हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाला। अब आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन छिहत्तरवा, पांच प्रतिरोध चित्र के अनुसार संबंधित कर दिए जाते हैं तो ए और बी के बीच प्रभावी प्रतिरोध होगा। दोस्तों आपको यहाँ पर कोई एक डायग्राम दिया हुआ है तो यहाँ पर ए एवं बी के मध्य प्रभावी प्रतिरोध निकालना कितना होगा। दोस्तों यहाँ पर अपन देखते हैं कि दो ओम एवं तीन ओम का जो रेशियो है दोस्तों दो बटे तीन प्राप्त होता है और दोस्तों चार और छः का रेशियो भी हमें दो बटे तीन प्राप्त होता है। यानी कि दोस्तों हमारे को P अपॉन में Q is equal to R upon में S प्राप्त होता है। यानी कि दोस्तों ये जो डायग्राम है वो संतुलन की अवस्था में, यानी दोस्तों इससे कोई धारा प्रवाहित नहीं हो रही है, तो इसके कारण दोस्तों हमारा क्या हो जाएगा वही व्हीटस्टोन सेतु हो जाएगा। तो वही व्हीटस्टोन सेतु की दोस्तों इस संतुलन अवस्था है तो यहाँ से कोई धारा प्रवाहित नहीं होगी। तो दोस्तों इस प्रतिरोध को अपन कैंसिल करते हैं तो अपन देखते हैं कि ये दो वाले हमारे किस में जुड़े हुए हैं, सीरीज क्रम में। तो इस सीरीज क्रम में जुड़े हुए हैं तो इनका तुल्य प्रतिरोध हो जाएगा पाँच। और दोस्तों इसके श्रेणी क्रम में क्या यानी पैरेलल क्रम में कितना जुड़ा हुआ है चार एवं छः यानी दस है, तो इसके पैरेलल क्रम में होगा दस है। इन दोनों का इन दोनों का तुल्य प्रतिरोध निकालेंगे यदि अपन पैरेलल क्रम में है तो सबसे पहले इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा पचास, फिर करेंगे इन दोनों का ऐड नीचे हो जाएगा फिफ्टीन। तो इसको यदि अपन सोल्व करते हैं तो इसको पाँच से डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा तीन और इसको करेंगे तो ये हो जाएगा दस है। तो इसका जो फाइनल आंसर हो जाएगा हो जाएगा दस बटे तीन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला। दोस्तों इसी क्वेश्चन के साथ हमारा जो कर electricity करंट है दोस्तों यानी करंट electricity है, इस टॉपिक के सभी क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। दोस्तों अब हम आपको कल एक नए टॉपिक के साथ यानी दोस्तों फिर से इतने ऐसे ही अच्छे से क्वेश्चन की वीडियो मिलेगी। तो दोस्तों यदि आपको क्वेश्चन अच्छे लगे हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय हिंद दोस्तों।